कि नमस्कार बत्रों मैं एसके पाठक सीने नीरोथरापिस्ट पिछले 18 वश्वों से नीरोथरापी के मार्द्रम से लोगों की सेवा कर रहा हूं और आज हमारे साथ आए राजकुमार जी और यह अपने बारे में बताएंगे कहां से आएं और इनको डिस्क बल्च था ल 4 कल sekहां ल 5 में बहुत ज्ञादाध्या लिक्कत थीन को और गंब बहुत ही ज़्यादा पेंच था तो आप बैधाएं अपने वारे में कान से आएं ये बेहार समस्ति पूर से हैं समस्ति पूर बताई अपने वारे बिएर समाय समस्ति पूर जीले से मेरा कमान दरा दरा था अब पुरा ठीक हो गया है अब पुरी दिक्कत नहीं है अच्छा क्या नाम है आपका राजकुमार ये अब वह 100% ठीक है एक परसेंट भी कोई दर्द नहीं है इनको पहले बैठ जाते तो उठने में दिक्कत होती थी अब नहीं होती पहले बैठ नहीं पाते थे बैठ जाते तो उठने में दिक्कत होती थी थी इनको और इनको बहुत जाना दिक्कत थी तो देखेंगे हमने क्या टीप्मेंट दिया सबसे पहले तो हमें इनके स्पाइन का पता करना है कि जब भी हम इसे चेक करते हैं स्पाइन को तो जो कर्व है कि कहां हमें स्टिपनेस लग रही है यह सारे वेटिवराज से हम चेक करते हैं डिस्क बल्ज का कोई भी पेशेंट्स कितना ही पराणा हो हमारी आँसे ठीक हो जाता है कमप्रेंशन हो डिस्क बल्ज हो नमनेस हो पैरों में तो देखेंगे क्या टीपन्दिया हमने इनको सबसे पहले हम इस्पाइन सेटिंग देते ही अवाज आ रही है देखो हर बैटिवराज में जो सारे बैटिवराज सेट होते हैं इससे उसके बाद इनको ये बिंदू पॉइंट देना है दौनों साइट और फिर ऐसे मिडल में एक पैर उठाएंगे आप ये वाला अब अब इनको कहीं भी पीन नहीं है कोई भी ये हंड़र परसंट ठीक होगा है बिल्कुर ब्स्बस्ट बबुस्रेपर से पता है प्सिंड़ाएंग और भील कत टॉप तो सीड़ा जैघंगे लिए छोड़ो निला विल्कुर वास लिए छोड़ो वास खड़े विषाई लिए अभी कोई पेन है कहीं है कोई दिक्कत नहीं दूबार बैट उठो यह पहले ऐसे बैठ थे और इनको बहुत ही ज्यादा डिस्क बंच था बहुत ज्यादा दिक्कत थी तो आपने अगर हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक से करें जिससे सब लोग स्टीटमेंट्स का फाइदा ले सकें धन्यवाद